तुम बस अपने आप से मत हारना, फिर तुमें कोई नहीं हरा सकता। एक सच्चा प्यार करने वाला आपके प्यार से भी ज़ादा आपकी इज़त का खयाल करता है। यकीन मानिए, बिना करियर के ना कोई इज़त है और ना कोई सुख है। इसलिए महनत कीजिए और अपना करियर बनाइए। जीवन की इस यात्रा में आपको दूसरों से ज़ादा आपने आपकी जरूरत है। कुछ वक्त इश्वर को देने से आपका खुद का वक्त सुधर जाता है। कुछ लोग दोखा देकर भी खुद को गलत नहीं मानते और कुछ लोग दोखा खाकर भी खुद को ही गलत मानते हैं। इंसान की बुद्धी मानी उसके चहरे और कपड़ों से नहीं बलकि उसकी आदतों और बातचीत करने के तरीके से जलकती है। सब की शिक्वे मिटाने का ठेका मत लो तो कि वो तो कभी खतम नहीं होने वाले जिसमें गलत को गलत कहने की हिम्मत नहीं है वो खुद भी गलत है अगर आप वक्त की कदर करना सीख गए तो समझ लेना आपनी जीवन की आधी मुश्किलों को समात कर लिया है अपनी कीमत आप स्वयम तै कीजिए अगर दुनिया को तै करने देंगे तो दुनिया आपको बेच खाएगी बास्तविक प्रेम का अनुभाव कभी सुख में नहीं होता बलकि सच्चे और जुठे प्रेम का पता वो दुख में चलता है भार से मत घबराओ तो कि जो सब कुछ हार जाता है उसके पास जीतने के अलावा कुछ बचता ही नहीं मायूस मत हो बंदे तेरा वजूद छोटा नहीं अरे तू वो कर सकता है जो किसी ने भी सोचा नहीं जो प्रियास करना नहीं जानते उन्हें हर समस्या बड़ी लगती है कोई बताएगा कि आखिर कितना चाहना पड़ता है एक शक्स को कि वो किसी और को ना चाहे अरे तुम्हें महबबत कहा थी सिर्फ दिल लगी थी वरना सच्ची महबबत में पल भर का बिछणना भी तेरे लिए कयामत होता किसी को खोकर उसकी कीमत समझ आती है चाहे कोई रिष्टा हो या कोई चीज हो इसलिए वक्त रहते कदर करना सीखो क्योंकि वक्त निकल जाने के बाद सिर्फ बच्तावा ही बच्ता है कुछ अधूरापन था जो पूरा हुआ ही नहीं कोई मेरा था जो कभी मेरा हुआ ही नहीं जिम्मेदारियां भी कूब इंतहान लेती है जो निभाता है उसी को परिशान करती है जिन्दगी तो सस्ती है बस गुजारने के तरीके महंगे है अपनी तो जिन्दगी ऐसी ही है जनाब जमीन मिली तो बंजर और दोस्त मिले तो खंजर कर्म आकाश की और फैके गए उन पत्थर के समान है जो लौटकर उसी पर गिरता है जिसने उसे फैका था सबर करो जो आपका अपना है वो आपको मिलकर रहेगा सोचते हैं हम भी सीखले बेरुखी करना सबसे सब की कदर करते करते हमने अपनी ही कदर खो दी है तनहा रहना नजर अंदास होने से कई गुना बहतर है जिनकी वफा पर नास था हमने उनके हमराज बदलते देखे हैं और हालाद बदलते ही लोगों के अंदास बदलते देखे हैं आज के युग में सच्चा प्यार हार रहा है और खुश वही है जो दस जगए मुँ मार रहा है मुझसे दिखावे की महबबत जताने का कोई फायदा नहीं मेरा दिल तो वहीं बिकेगा जहां मेरे जस्बातों की कदर होगी मैं कल क्या था ये कुछ लोग जानते हैं पर मैं कल क्या बनूँगा ये पुरी दुनिया जानेगी दर्द के स्वा मिला ही क्या है मुझे अपनों से भी और सपनों से भी इतने काबिल बनो की कोई आपसे ये न बोल सके की मेरे बिना तेरा क्या होगा मेरी ये शायरिया गवाह है कि दिल लगाने वाले तबाह है मुश्किले हमें तब दिखाई देती हैं जब हमारा ध्यान अपने लक्षा पर नहीं होता कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं जिनके साथ रहना भी मुश्किल होता है और उनके बगेर रहना भी बहुत मुश्किल होता है हर नई शुरुवार इनसान को थोड़ा डराती है पर याद रखना सफलता मुश्किलों के बाद ही नजर आती है कोशिश इतनी है कि कोई रूठे ना हमसे वरना नजर अनदास करने वालों से हम नजर भी नहीं मिलाते इनसान कोशिश यही करे कि वो दूसरों की गलतियों से सीख ले तो कि किसी के पास भी इतना जीवन नहीं है कि वो गलतियां कर करकर की सीखे जब कोई आपको अंदेखा करने लग जाए तो एक बात कहूं आप खामोशी से उसकी जिंदगी से ही दूर चले जाना बहुत खुश किसमत होते हैं वो लोग जिने समय और समझ एक साथ मिलते हैं क्योंकि अक्सर समय पर समझ नहीं आती और जब समझ आती है तो समय हाथ से निकल जाता है मुझे उन लोगों से दिक्कत नहीं जो मुझे पसंद नहीं करते मुझे दिक्कत उन लोगों से हैं जो मुझे पसंद करने का दिखावा करते हैं यहां हर किसी को दरारों में जहांकने की आदत है अगर दरवाजा खोल दो तो कोई पूछने भी नहीं आता गलती पीट की तरह होती है औरों की तो दिखती है पर अपनी नहीं दिखती जिसकी जैसी नियत वैसी कहानी रखता है कोई परिंदों के लिए बंदूग तो कोई पानी रखता है दुनिया में रहने की दो सबसे अच्छी जगए या तो किसी के दिल में रहो हमसफर हो तो हालात बदलने वाला हो। हालात के साथ बदलने वाला नहीं। लोग कहते हैं कि समय के साथ दर्द कम हो जाता है। लेकिन सच तो ये है कि समय के साथ इंसान को उस दर्द को सहने की आदत हो जाती है। बहुत भीड है लोगों के दिलों में। इसलिए हम अकेले ही रहते हैं जो बुरा लगे उसे त्याद दो फिर चाहे वो विचार हो, कर्म हो या कोई मनुष्य हो इतना भैतर भी ना खोजो कि भैतरीन को ही खोदो दुनिया को छोड़ो पहले उसे खुश रखो जिसे तुम हर रोज आईने में देखते हो और किस्मत महलों में राज करती है थोड़ा बहुत पागल होना भी जरूरी है क्योंकि जादा समस्दार लोग खुलकर हसते कहां है उम्र भर भटकना ही भैतर है किसी गलत जगय बन जाने से बढ़ती हुई समस्दारी जीवन को मौन की तरफ ले जाती है छोटी छोटी बातों को दिल में रखने से बड़े बड़े रिष्टे कमजोर हो जाते है मैं हमेशा तुमारे साथ हूँ ये कहने वाले लोग अक्सर छोड़ के चले जाते है हयाल उन्ही के आते हैं जिन से दिल का रिष्टा हो हर कोई अपना हो जाए सवाल ही पैदा नहीं होता सरफ वो खुदा ही जानता है कि मैं अपने दिल में कितने दर्द छुपाए बैठा हूँ बार बार दोखे को माफ मत कीजिए परना आगे वाला व्यक्ती आपको मुर्ख समझने लग जाएगा इनसान सब कुछ भूल सकता है सवाए उन पलों के जब उसे अपनों की सबसे ज़ादा जरूरत थी और वो उसके साथ नहीं थे तो मुझ में खामिया ढूनते रह गए और कोई मेरी खामियों का ही दिवाना हो गया जो तुम्हारी खामोशी को समझ गया समझ लेना की वो तुम्हें समझ गया बे मतलब बे फ़जूल बेकार नहीं है नए दोर के रिष्टे हैं साहब बस वफादार नहीं है इसाब पूरा रखा करो क्योंकि आजकर लोग बड़ी जल्दी पूछ लेते हैं कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या है खुदा करे तुझे इश्क हो मेरे जैसा और तुझे महबूब मिले खुद तेरे जैसा एक बार ही बहती है ये नजरे किसी को देख कर ये इश्क है साहब सौ बार नहीं होता मैं खुद ही था खुद को किनारे लाने वाला वरना समंदर ने तो बहुत मौके दिये मुझे डूब जाने के सिर्फ दोखा देना ही दोखा नहीं होता किसी के साथ अपना पंग जताने का नाटक करना तो उससे भी बड़ा दोखा होता है सोचा था इस मौड के बाद आगे सुकून मिलेगा लेकिन ये सोच सोच के हमने पूरी जिन्दगी खतम कर दी अजीब लोग हैं खुद बदल जाते हैं और फिर कहते हैं कि तुम बदल गए हो कुछ लोग छोटी छोटी बातों पर रो पड़ते हैं क्योंकि वो दिमाग से नहीं दिल से लोगों के लिए सोचते हैं कभी कभी तनहाई भी बहुत सुकून देती है जब हमारे पास होने के लिए कुछ ना बचे जिन्दगी कैसी अजीब हो गई है ना खुश दिखना तो शोने से ज़ादा जरूरी हो गया है शुक्र है खुदा का कि उसने मुझे दोखा खाने वालों में रखा दोखा देने वालों में नहीं अगर ये दुनिया विश्वास पर चलती तो किसी के भी दरवाजे पर ताले नहीं लगे होते भाइश नहीं है कि हर कोई तारीफ करे पर गोशिश है कि कोई गलत ना करे खुद का धर्द खुद से जादा और कोई नहीं समझ सकता जिन्दगी में इतने बुरे लोग मिले कि अब तो अच्छे भी बुरे लगने लगे हैं अब ये मत पूछना कि अलफास कहां से लाता हूँ कुछ चुराता हूँ दूसरों के दर्द और कुछ अपना हाल सुनाता हूँ तुने तो ऐसे छोड़ दिया मुझसे बात करना जिसे सदियों से मेरी महबत तुछ पर कोई बोच थी मेरी कही हुई बातों को हर कोई नहीं समझ पाता क्योंकि मैं एहसास कहता हूँ और लोग अलफास समझते हैं जिसे निभा न सकूँ मैं ऐसा वादा नहीं करता मैं अपनी बाते आकास से जादा नहीं करता भले ही तमन्ना रखता हूँ आसमान को चुने की लेकिन दूसरों को गिराने का मैं कभी कोई इरादा नहीं रखता कुछ लोग बसंद करने लगे हैं अलफाज मेरे मतलब महबत में बरबाद और भी लोग हुए हैं अच्छे किरदार और अच्छी सोच वाले लोग हमेशा याद रहते हैं दिलों में भी लफजों में भी और दुआओं में भी विसे दुनिया में आते हैं सभी मरने के लिए पर असल मौत उसकी है जिसका अफसोस सारी दुनिया करे बंधन रिष्टों का नहीं अहसासों का होता है अहसास खतम रिष्टा खतम कितना मुश्किल होता है न एक मरे हुए मन को जंदगी भर जिन्दा जिस्म में ढोना दूर रहने वाला हर शक्स दूर नहीं है और पास रहने वाला हर शक्स पास नहीं है एक बार भरोसा तूटने के बाद रिष्टे में बात तो होती है पर वो बात नहीं होती हाँ पता है कि हर इनसान दोखा नहीं देता लेकिन अब हम भरोसा नहीं करते हैं हसते रहो, सीरी नहीं ये आपके पास हसने का कारण है बलकि इसलिए क्योंकि दुनिया को रती भर फरक नहीं पड़ता कि आप खुश है या दुखी है कहने को शब्द नहीं, लिखने को भाव नहीं दर्द तो बहुत हो रहा है लेकिन दिखाने को घाव नहीं मैंने अपनी जिंदगी में सारे महंगे सबग सस्ते लोगों से ही सीखे हैं इतनी ठोकरे देने के लिए शुक्रिया आये जिंदगी चलने का ना सही लेकिन संभलने का हुनर तो आ ही गया बात इजज़त की नहीं, कदर की होती है जगए खुद ही बनानी पड़ती है चाहे किसी का दिल हो या किसी का घर हो जिने कदर तक नहीं तुम्होंने अपनी दुनिया बना बैठते हो अगर आपको अपना परीचह खुद देना पड़े तो समझ लीजे कि काम्याबी अभी बहुत दूर है सबसे जादा खुश वो लोग रहते हैं जो अकेले रहने की कलाकू सीख लेते हैं महबबत की सही पहचान इज़त है जो आपकी इज़त नहीं कर सकता वो कभी आपसे महबबत नहीं कर सकता रिष्टों को वक्त दिया जाता है बहाने नहीं तकलीफ होने पर जो व्यक्ति सबसे पहले याद आए वो जिन्दगी का सबसे कीमती इनसान होता है दोखे ही दोखे हैं जहां में कहीं एतबार नहीं मिलता जिसम याप पैसे के बुखे हैं सब यहां कहीं सच्चा प्यार नहीं मिलता जब अकेले ही काटना है मुझे जिन्दगी का सफर तो पल दो पल साथ रहकर मेरी आदत खराब ना करो जब तुम्हें कोई नजर अंदास करना शुरू कर दे तो जान लेना अब उसे तुम्हारी जरूरत नहीं है इनसान अपना घमंड अपने अच्छे वक्त में दिखाता है लेकिन उसका अंजाम उसके बुरे वक्त में दिखता है मुश्किल है पर थोड़ी कोशिश किया करो जब जहां मौका मिले हसके जिया करो कभी कुछ नया पाने के लिए वो मत खो देना जो पहले से तुम्हारा है आईना मेरा सबसे अच्छा दोस्त है क्योंकि वो कभी नहीं असता जब मैं रोता हूँ ये जिन्दगी है साहब उलजेगी नहीं तो सुलजेगी कैसे बिखरेगी नहीं तो निखरेगी कैसे हम जिनके लिए रोते हैं अक्सर वो लोग किसी और के होते हैं अपना पन परवाहा आदर और थोड़ा समय ये वो दौलत है जो हमारे अपने हम से चाहते हैं आत्मा तो हमेशा से जानती है कि सही क्या है चुनोती तो मन को समझाने की होती है खुद को इतना ग्यानी मत समझो कि लोग आपको पागल समझने लग जाएं जिस व्यक्ती ने अपनी आदते बदल ली वो कल बदल जाएगा जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है जो गुजर चुका है उसे मुड़कर कभी मत देखो वरना जो मिलने वाला है उसे भी खो दोगे सफलता तब मिलती है जब हमारे सपने हमारे बहानों से बड़े हो जाए बस यही सोच कर मैं हमेशा लड़ता आया हूँ कि धूब कितनी भी तेज हो वो समंदर नहीं सुखा सकती अच्छे दिन सिरफ बैठे रहने से नहीं आते उन्हें पाने के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है भरोसा और प्यार दो ऐसे पंची है अगर इन में से एक उड़ जाए तो दूसरा अपने आप उड़ जाता है सुन्दरता मन की रखो क्योंकि फेस वाश से सिरफ मूँ चमकते हैं दिल नहीं जिन्दगी जीना आसान नहीं होता इसे आसान बनाना पड़ता है कुछ अंदाज से कुछ नजर अंदाज से धरिया बनकर किसी को डुबाने से बहतर है कि जरिया बनकर किसी को बचाया जाए कभी किसी को दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुना होकर लौटती है बोलने से पहले शब्द इनसान के बस में होते हैं लेकिन बोलने के बाद इंसान शब्दों के वस्थ में हो जाता है जब तक आप अपनी समस्याओं एवं कठनाईयों की वज़य दूसरों को मानते रहेंगे तब तक आप अपनी परिशानियों को कभी दूर नहीं कर सकते बनना है तो पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है पथर की तरह नहीं जो दूसरों का भी रास्ता रोक लेता है जिस चीज का डर लगता है वही चीज करो आपका डर हमेशा के लिए खतम हो जाएगा लोग दूसरों की बुराई करने में जो वक्त लगाते हैं उस वक्त में खुद को बहतर बनाने में काम करें तो ये सारी दुनिया ही बदल जाएगी दुनिया अगर तुम्हारा विरौत करें तो कभी डरना मत क्योंकि जिस पेड़ पर फल लगते हैं दुनिया उसे ही पत्थर मारती है कोई भी इंसान तुम्हारे पास तीन कारणों से आता है भाव से अभाव से और प्रभाव से यदि भाव से आया है तो उसे प्रेम दो अभाव में आया है तो उसकी मदद करो और यदि प्रभाव से आया है तो प्रसन्न हो जाओ कि परमात्मा ने तुम्हें इतनी योग्यता दी है जो लोग मुँ लगाने के भी काबिल नहीं होते आप उनसे दिल लगा बैठते है घोड़ा वही जीतता है जिस पर कोई अनुभवी सवार हो और परिवार वही आगे बढ़ता है जिसका मुखिया समस्थार हो वक्त का खास होना जरूरी नहीं है लेकिन खास के लिए वक्त होना बहुत जरूरी है उन लोगों के पीछे कभी मत भागना जिने तुमारी कोई परवा ही नहीं है अपने बुरे वक्त का शुक्रिया अदा कीजिए क्योंकि उसी ने आपको मजबूत बनाया है बदलता वक्त और बदलते हुए लोग कभी किसी के नहीं हुआ करते रोते रोते हुए कहती है जिन्दगी मुझसे कि सिर्फ एक शक्स की खातर मुझे बर्बाद न कर इनसान हमेशा तकलीफ में ही सीखता है खुशी में तो पिछले सबक भी भूल जाता है इनसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका खुद का दिमाग होता है जो पकड़ पकड़ कर उन्ही लमों को ले आता है जो उसे तकलीफ देते है आपका दिल बहुत कीमती है इसलिए हमेशा कोशिश करना इसमें वही लोग रहें जो इसमें रहने के काबिल हो यदि हर सुबह मीन कुलते ही आप किसी लक्ष को लेकर उच्साहित नहीं है तो आप जी नहीं रहें सरफ जिन्दगी काट रहें हैं हालात वो न रखें जो होसलों को बदल दे बलकि होसला वो रखो जो हालातों को बदल दे मिलता तो बहुत कुछ है इस जिन्दगी में बस हम गिंती उसी की ही करते हैं जो हासल न हो सका गल्तियां भी होंगी और गलत भी समझा जाएगा यहां जिन्दगी है जनाब यहां तारीफे भी होंगी और कोसा भी जाएगा सफलता भी फीकी सी लगती है यदि कोई बदाई देने वाला नहों और विफलता भी सुन्दर लगती है जब आपके साथ कोई अपना खड़ा हो जो दूसरों को इज़त देता है असल में वो खुद इज़तदार होता है क्योंकि इनसान दूसरों को वही दे पाता है जो उसके पास होता है एक बार किसी इनसान से अगर भरुसा उड़ जाए तो फिर वो जहर खाए या कसम कोई फरक नहीं पड़ता महनत के आगे किसमत की इतनी आउकात नहीं कि वो आपके सपने पूरे होने न दे हमेशा प्रेम की भाषा बोलिए इससे बहरे भी सुन सकते है और इससे गुंगे भी समझ सकते है जो रिष्टे दिल में पला करते हैं सरफ वो ही चला करते हैं आखों से पसंद करके बनने वाले रिष्टे वक्त वक्त पे पदला करते हैं सर उठाकर फक्र से चलने की हसरत हो अगर तो ये सीख लो कि गर्दन कहां और कितनी जुकानी चाहिए एक सच्चे रिष्टे को हमेशा समय देना चाहिए क्योंकि क्या पता कल तुम्हारे पास समय तो हो और रिष्टा ही नहो सारी उम्र गुजार दी हमने तनहाई में जरा सासे क्या तूटी मेला सा लग गया उधार और प्यार बस उन्ही को दो जो आपको वापस दे सके जिस दिन हम ये समझ जाएंगे कि सामने वाला गलत नहीं है सर्फ उसकी सोच हम से अलगे उस दिन जीवन से सारे दुख मिट जाएंगे